22 सितंबर और 23 सितंबर का दिन मकर राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 22 और 23 सितंबर के मकर राशि फल के बारे में कि मकर राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहने वाले हैं, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या रहेगी, इन दो दिनों में किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, आपके जीवन में किस तरह के बदलाव होंगे, आपके कार्य क्षेत्र में, आपके व्यापार में, आपकी नौकरी में, दुकान में, हर एक चीज़ के बारे में बताऊंगी मैं आपको विस्तार से, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ आपको अपनी राशि से जुड़ी हर जानकारी मिलती है समय पर और समय से पहले। तो पहले इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र की बात कर लेते हैं। अभी जो 22 सितंबर का दिन है ये शुक्रवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि रहेगी। इस दिन ज्येष्ठ नक्षत्र है, अच्छा नक्षत्र माना जाता है ज्येष्ठ नक्षत्र, और आयुष्मान नाम का योग बनेगा जिसके स्वामी होते हैं चंद्रदेव। बहुत ही अच्छा योग है और माँ लक्ष्मी का दिन भी है शुक्रवार का दिन। चंद्रमा वृश्चिक राशि में रहेंगे सुबह को, तो उसके बाद आ जाएंगे धनु राशि में जो कि गुरु की राशि है। सूर्य कन्या राशि में है, मंगल के साथ उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में। इसके बाद जो 23 सितंबर का दिन है ये शनिवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि और मूल नक्षत्र रहेगा। सौभाग्य नाम का योग बना हुआ है जिसके जो स्वामी है वो हैं ब्रह्मा जी। अब यहाँ जो चंद्रमा की स्थिति है वो धनु राशि में है, सूर्य कन्या राशि में विराजमान है, धनु राशि यानी आपके बारहवें भाव में, और सूर्य नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में है। रवि योग बनेगा इस दिन। ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। इसी के आधार पर जानेंगे ये दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। पहले बात करेंगे 22 सितंबर के बारे में। तो यहाँ 22 सितंबर की अगर बात करें और स्वास्थ्य के लिहाज से सबसे पहले देखें तो स्वास्थ्य आपका ठीक ठाक है, ऐसी कुछ बड़ी प्रॉब्लम आपको नहीं दिखाई दे रही है। दिनचर्या काफ़ी व्यस्त रहने वाली है। आज आप काफ़ी ज़्यादा कामकाज के सिलसिले में भागदौड़ बनी रह सकती है, व्यस्त दिनचर्या रहेगी, लेकिन उसके बावजूद आपकी सेहत अच्छी है, एनर्जेटिक आप रहेंगे। और देखिए यहाँ मकर राशि के जातकों की मैं बात कर रही हूँ तो आपके लिए एक बहुत अच्छी चीज़ है कि आप हमेशा सच मानने के लिए तैयार रहते हैं। तो आज कुछ ऐसी चीज़ें भी आपके साथ हो सकती हैं कि आपको लगेगा कि हाँ ये चीज़ें आपने गलत की थी या ये चीज़ें आपने सही की थी, तो आप उन चीज़ों को अपनाएंगे, जो बहुत अच्छा है। निवेश करने के मामले में आज का दिन बहुत अच्छा बना हुआ है। धन संपत्ति को लेकर चीज़ें बहुत अच्छे से काम करने वाली हैं। किसी की बहुत उचित सलाह आपके काम आ सकती है और कुछ खरीदारी करने का योग भी बना हुआ है। यहाँ खरीदारी कुछ गहनों की हो सकती है, घरेलू सामान की हो सकती है, किसी न किसी तरह की बड़ी खरीदारी आज हो सकती है।
आज प्रेम जीवन के मामले में मैं बात करूं, अगर वैवाहिक जीवन भी देखें तो बहुत ही उत्तम है। आज आपका प्रेमी आपको बड़ी खूबसूरती से कुछ खास करके चौंका सकता है। आज के दिन काम करते वक्त भी कोई खास दिक्कत नहीं आएगी, कुछ तो रचनात्मक करने की आप कोशिश करेंगे। और यहाँ देखिए मैं बताऊं कि वक्त को बर्बाद करना बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। वक्त को बर्बाद ना करें, जो वक्त आपको मिला है उसका सदुपयोग करना सीखें, ऐसे ही वेस्ट ना करें। चीज़ों को अच्छे से आप देखेंगे, उन पर काम करेंगे तो आपको ज़रूर बेनिफिट उसका देखने को मिलेगा। और व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए बात की जाए तो व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा होने वाला है। अब यहाँ चंद्रमा आपके बारहवें भाव में आ जाएंगे और ग्यारहवें भाव से बारहवें भाव में गोचर कर जाएंगे, लेकिन बाकी ग्रहों की स्थिति देखें तो बहुत अच्छी बनी हुई है। आ चीज़ें जो हैं आपके लिए बड़ी फेवरेबल तरीके से काम करने वाली हैं। दिन की शुरुआत आपके लिए अच्छी मैं बता ही चुकी हूँ, अच्छी रहेगी। और सुबह का समय बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा, यानी उत्तम कह सकते हैं आपके लिए जो सुबह का वक्त है। और एक शाम का वक्त भी आपके लिए अच्छा दिख रहा है। नीला रंग आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा। जो नीलम वाला नीला रंग होता है ना, वो अगर आप पहनते हैं तो आकर्षक रहेगा, ऊर्जा को आकर्षित करेगा, महत्वपूर्ण कार्य करेगा। एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी, देखिए धन कमाना किसको अच्छा नहीं लगता। धन की सबको ज़रूरत है, सब पैसा कमाने के लिए काम भी करते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है, काम आप करते हैं लेकिन उसका आपको बेनिफिट नहीं मिल पाता, पैसा नहीं आपको प्राप्त हो पाता, या फिर पैसा आया और तुरंत से ख़त्म हो गया, खर्चा हो गया। ऐसे खर्चे जिनका आपको पता ही ना हो, प्री प्लान ना हो, यानी अचानक से खर्चा ख़त्म, पैसा आपका ख़त्म हो गया। उसके लिए आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताने वाली हूँ जिसको अगर आप धारण करते हैं, जिसको आप पहनते हैं, तो मनी मैग्नेट का काम वो करेगी। मनी मैग्नेट आप समझते हैं कि पैसों को अपनी तरफ खींचने का काम करेगी। तो जो भी दिक्कतें पैसों से संबंधित हैं वो आपकी ठीक होनी शुरू हो जाएंगी। मन में नए नए आइडियाज़ आएंगे, नए आइडियाज़ हैं तो उन पर अमल करना शुरू कर देंगे। जो आप काम कर रहे हैं उससे पैसा आप प्राप्त कर पाएंगे। ये एक ऐसी मैग्नेट है जो रियल में आपके ऊपर काम करेगी ही करेगी, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और मैं आपको बता दूं, ये है pyrite. Pyrite की रिंग है, एक अंगूठी है जिसको पुरुष और महिला दोनों ही धारण कर सकते हैं। एडजस्टेबल है, अनेकों फायदे हेल्थ को लेकर, वेल्थ को लेकर, दोनों को लेकर आजमाई हुई चीज़ है। और हाँ, ये लिंक इसलिए दिया है क्योंकि बहुत सारे जो जगह हैं वहाँ पर लोकल नकली भी मिल रही है, तो ये सर्टिफाइड है, आप इसको बाय कर सकते हैं और इसका जो फ़ायदा है वो आपको देखने को मिलेगा और आप कमेंट करके मुझे बताएंगे कि इसका आपको बेनिफिट हो रहा है। बहुत अच्छे से ये आपके जीवन में धन को आकर्षित भी करेगा, धन को मैनेज भी करवाएगा, पैसों को रोकने का कार्य भी करेगा, नए नए आइडियाज़ भी आएंगे, उन पर अमल भी करेंगे, यानी हर तरीके से कि आपके जीवन में ये काम करने वाला है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप इसको बाय कर सकते हैं।
और साथ में हमारा जो यूट्यूब चैनल का लिंक मैंने आपको शेयर किया था कम्युनिटी पोस्ट में, उसको भी आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं यूट्यूब के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू सॉरी। तो चलिए अब बात करते हैं तेईस सितंबर के बारे में। तेईस सितंबर का जो दिन है, बारहवें भाव के चंद्रमा है। आज आप अपने समूह के साथ मिलकर काम करेंगे और साथ में आज आप कोई मीटिंग के लिए भी जा सकते हैं। किसी मीटिंग मीटिंग में आपको शामिल होने का मौका मिल सकता है। आपने बहुत सारी आशाएं रखी होंगी कि आपको कुछ करने का मौका मिलेगा, कुछ चीज़ें आपके लिए फेवरेबल होने वाली हैं, तो वो आपके बिल्कुल सही होने वाली हैं, क्योंकि आज आपको अपने काम के लिए शाबाशी मिल सकती है और सबके बीच में आपके काम की तारीफ भी हो सकती है, जो वाकई में आपके लिए बड़ी उत्तम रहेगी, यानी आपके रुतबे को बढ़ाने वाली, आपको बहुत अच्छे से आपको मजबूत करने वाली रहेगी। आप किसी कूटनीति का ना शिकार हो जाएं, इसका ध्यान रखें। कोई आपका शत्रु जिसको आप नहीं जानते वो किसी तरह की राजनीति कर सकता है, तो थोड़ा सा सावधानी भी आपको रखनी होगी। और हाँ, एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि आंखों से संबंधित कोई भी परेशानी है तो आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा आंखों से संबंधित परेशानी के लिए, क्योंकि कई बार होता है चीज़ें उस जो है आप ध्यान नहीं रखते हैं और वो आपको परेशान कर देती हैं। बाकी प्रेम जीवन के मामले में मैं कहूँगी बहुत ज़्यादा अच्छा, बहुत ज़्यादा अनुकूल आपके लिए दिन रहने वाला है। प्रेम जीवन के मामले में तो स्थितियाँ जो है वो काफ़ी बेटर तरीके से काम करने वाली हैं। पारिवारिक जीवन भी इस दिन अच्छा रहेगा। आज आप अपने पार्टनर का चुनाव कर सकते हैं और अगर आपने पहले से चुनाव कर रखा है तो माता पिता को मनाने में लगे हुए हैं तो वो आज अपनी बात, आपकी बात मान सकते हैं, जिससे आपको प्रसन्नता मिलेगी। और साथ में आप बड़े ईमानदार तरीके से, सरल तरीके से इन बातों को अगर करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और आपकी शादी को लेकर आपके पेरेंट्स सहमत भी हो सकते हैं। अविवाहित लोगों के लिए विवाह के बहुत ज़बरदस्त योग हैं, विवाह पक्का हो सकता है और प्रेम विवाह के भी चांसेस बन रहे हैं। हर तरीके से आपके लिए बहुत अच्छे से जो है आज ग्रह नक्षत्र काम करने वाले हैं। बहुत उत्तम दिन आपके लिए आज दिखाई दे रहा है। उपाय की बात कर लेते हैं, उपाय क्या कर सकते हैं? तो कुछ ना कुछ दान आप ज़रूर करें, कुछ भी करें लेकिन दान ज़रूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।